Welcome back to Vishal Jihuli. आज के इस वीडियो में मैं आपको एक क्वेश्चन के माध्यम से समझाने की कोशिश करूंगा कि कैसे आप कोई भी linear programming problem को graphical मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। ये आपकी यूनिवर्सिटी के भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब भी आपके यूनिवर्सिटी में सब्जेक्टिव पेपर का एग्जाम होता है तो ये क्वेश्चन 16 नंबर का पूछा जाता है। सेम टू सेम यही क्वेश्चन हर साल रिपीट किया जाता है। जैसे यहाँ पे 6 लिखा हुआ है तो अगले साल 5 लिखा हो सकता है, 2 लिखा हो सकता है, इससे ज़्यादा कुछ भी चेंज नहीं होता है। तो ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट आपके लिए है ये आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिलहाल मैंने अभी जो क्वेश्चन लिया है ये 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है, यानी कि आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसको सोल्व कैसे करेंगे। दिया हुआ है solve graphically maximise z is equal to six x one plus eleven x two. ये हमें जेड का मान दिया हुआ है और हमें क्या करना है, इसको मैक्सिमाइज करना है। जनरली क्वेश्चन में आपको दिया जा सकता है मैक्सिमाइज या फिर मिनिमाइज, दो ही टर्म दिए जा सकते हैं, तीसरा टर्म कुछ भी नहीं आएगा। सब्जेक्ट टू कांस्टेंट दिया हुआ है six x one plus x two less than equal to one hundred four और x one plus two x two less than equal to seventy six. And यहाँ पे जो हमें दिया हुआ है नॉन निगेटिव रेस्ट्रिक्शंस जिसको हम बोलते हैं, वो हमें दिया हुआ है x one greater than equal to zero और x two greater than equal to zero. हम यहाँ पे देख रहे हैं सबसे पहला लाइन हमें दिया हुआ है सोल्व graphically, यानी कि graphical मेथड से सोल्व करना है। सबसे पहला हम लोग काम क्या करेंगे, सबसे पहला काम हम लोग यहाँ पे एक हम लोग यहाँ पे कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाएंगे। कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाने के बाद हम लोग यहाँ पे इसका नाम देंगे, इसका नाम हम लोग दे देंगे एक्स वन, फिर इसका नाम दे देंगे यहाँ पे एक्स टू और इसका नाम हम लोग दे देंगे ओ। एक्स वन क्या है हमारा, ओ एक्स वन हमारा यहाँ पे एक्स वन एक्सिस है और यहाँ पे ओ एक्स टू क्या है, एक्स टू एक्सिस है। मतलब ये हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस रिप्रेजेंट कर रहा है। और लास्ट में जो चीज़ है वो हमारा है ओ। ओ को क्या बुलाया था, तो ओ हमारा ओरिजिन है। ये चीज़ आपको पता होगा। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे इसी ग्राफ में कि अगर ये नीचे तक रहता, एक बात आप समझिएगा कि अगर ये, ये जो हमारा एक्सिस है ये नीचे ऐसे रहता, तो अगर यहाँ पे हम कुछ ड्रॉ करेंगे ग्राफ तो ये इसमें हमारा क्या होगा, देखिए एक्स वन हमारा इधर आएगा तो एक्स वन डैश, तो ये हमारा क्या होता, निगेटिव होता और ये पॉजिटिव होता। इसमें अगर हम लोग कुछ ड्रॉ करते हैं यहाँ पे तो ये हमारा दोनों निगेटिव होता। यहाँ पे क्या होता, एक्स वन पॉजिटिव होता और एक्स टू हमारा क्या होता, निगेटिव होता। लेकिन अगर कुछ हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे दोनों पॉजिटिव होगा, यानी कि एक्स वन का वैल्यू भी पॉजिटिव होगा, मतलब greater than equal to zero होगा, या फिर एक्स टू का जो वैल्यू होगा वो भी हमारा greater than equal to zero आएगा, मतलब या तो जीरो आएगा नहीं तो जीरो से बड़ा आएगा। तो हम लोगों को देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था, क्वेश्चन में हमें दिया हुआ था एक्स वन एक्स टू का जो वैल्यू था वो हमें दिया हुआ था greater than equal to zero, x one भी greater than equal to zero, x two भी greater than equal to zero. तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे जो भी ग्राफ यहाँ पे ड्रॉ करेंगे उसमें क्या होगा, वो हमारा इसी कोऑर्डिनेट एक्सिस में यहाँ पे देखेंगे, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट पे हम लोग ग्राफ को देखेंगे।
चलिए उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, तो देख रहे हैं कि फर्स्टली we observe that हम लोग सबसे पहले क्या देख रहे हैं कि कोई भी point x one x two जो हमारा होगा, जो हमारा सेटिस्फाई करेगा x one greater than equal to zero और x two greater than equal to zero के कंडीशन को, तो वो कहाँ लाई करेगा, तो वो हमें फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा। Thus our search for the desired pair x one x two, इसीलिए जो हमारा डिजायर्ड पेयर जो एक्स वन एक्स टू जिसको हम सर्च कर रहे थे वो कहाँ आएगा, तो वो हमारा सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही आएगा। आप लोग एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भी चीज़ लिखा हुआ है आपको सेम टू सेम ऐसा ही लिखना है, पूरा लिखना होगा तभी जाके आपको सोलह नंबर मिलेगा। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, now we draw the graph of the constraints by considering them as equalities. अब हम लोग क्या करेंगे, ग्राफ ड्रॉ करेंगे किसका, कॉन्स्ट्रेंट्स का। कैसे ड्रॉ करेंगे, तो सबसे पहले उसको इक्वालिटी कंसीडर करके। तो सबसे पहले देखिए हम लोगों को क्या क्या दिया हुआ था, तो यहाँ पे दो कॉन्स्ट्रेंट्स दिया हुआ था। सबसे पहला ये हमें दिया हुआ था two x two x one plus x two less than equal to one four और x one plus two x two less than equal to seventy six. जब हम इसको इक्वालिटी के तौर पर ट्रीट करेंगे तो वो हमारा कितना आएगा, तो two x one plus x two equal to one four और x one plus two x two equal to seventy six. देखिए हम लोग इक्वालिटी इसको बना रहे हैं, मतलब लेस देन इक्वल टू जो था उसके जगह पर हम यहाँ पे इक्वल टू का साइन रख रहे हैं। तो जब हम इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे मैं आपको ग्राफ भी ड्रॉ करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए एक मिनट, मैं यहाँ पे थोड़ा सा रब कर दे रहा हूँ इसको। देखिए यहाँ पे जब हम लोग ग्राफ बनाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को दो इक्वेशन यहाँ पे पता चल गया। सबसे पहला है two x one plus x two is equal to one hundred four. तो सबसे पहला इक्वेशन का हम लोग क्या करेंगे, ग्राफ ड्रॉ करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे क्या देखेंगे कि two x one plus x two equal to one hundred four दिया हुआ है, तो इसको जो हम लोग देखेंगे कि हमारा एक्स वन कोऑर्डिनेट पे कहाँ पे कट कर रहा है और एक्स टू पे कहाँ पे कट कर रहा है। मतलब ये अगर हम लोग लाइन यहाँ पे ड्रॉ ऐसे मान लीजिए कुछ ऐसे लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक्स वन पे कुछ कोऑर्डिनेट पे कट कर रहा है, मतलब कहीं पे कट कर रहा है और एक्स टू पे भी कहीं पे कट कर रहा है। तो सबसे पहला हमारा काम यही होगा कि हम लोग पता लगाएंगे कि x one x two coordinate पे कहाँ कहाँ पे कट कर रहा है। तो हम लोग जब ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है, इसमें हम लोग जब पुट करेंगे, सबसे पहले एक्स टू की जगह पर जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पे एक्स वन का वैल्यू आ जाएगा और यहाँ पे ये हमारा फर्स्ट, फर्स्ट वाला हमारा जो होगा कोऑर्डिनेट निकल के आ जाएगा। फिर अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको जीरो पुट करेंगे। जब इसको जीरो पुट करेंगे एक्स वन को, तो हमारा एक्स टू का वैल्यू आ जाएगा। तो यहाँ से हम देखेंगे ये हमारा पॉइंट आ जाएगा zero comma one hundred four. सबसे पहले वाले को फिफ्टी टू कॉमा जीरो का नाम दे देंगे ए, और जो हमारा zero comma one hundred four था उसको हम लोग नाम दे देंगे बी। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग इसको नाम दे देंगे ए, ये हमारा कोऑर्डिनेट था, और यहाँ पे हम लोग इसको नाम दे देंगे बी। उसके बाद ठीक वैसे ही हम लोग इसका भी वैसे ही ग्राफ बना देंगे, x one plus two x two equal to seventy six का। यहाँ पे कट कर रहा है सी पॉइंट पे सेवेंटी सिक्स कॉमा जीरो पे और डी पॉइंट पे जीरो कॉमा थर्टी एट पे। इसका मैं आपको ग्राफ यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे आपको ग्राफ आएगा। देखिए ये जो हमारा सबसे पहला वाला इक्वेशन था, सबसे पहला वाला हमारा इक्वेशन क्या था, तो two x one plus x two equal to one hundred four. यहाँ पे टू एक्स वन प्लस, यहाँ पे आप देखेंगे two x one plus x two equal to one hundred four, इस वाले जो इक्वेशन था इसका यहाँ पे ग्राफ बना हुआ है। बाकी जो हमारा सेकेंड इक्वेशन था x one plus two x two equal to seventy six, तो यहाँ पे इसका ग्राफ हो जाएगा x one plus two x two. देखिए यहाँ पे जो हमारा ग्राफ हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो x one plus two x two equal to seventy six, x one plus two x two equal to seventy six यहाँ पे हमारा हो जाएगा। चलिए उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा रीजन कहाँ पे आ रहा है। मतलब जो भी हम दो लाइन यहाँ पे ड्रॉ किए हैं, तो ये जो हम लोग लाइन ड्रॉ किए हैं इनइक्वालिटी का किए, मतलब सबसे पहला इनइक्वालिटी जो था two x one plus x two less than equal to one hundred four का, तो यहाँ पे आया है। तो इसका हम लोग देखेंगे कि रीजन ये वाला रीजन सेटिस्फाई कर रहा है कि बाहर वाला रीजन सेटिस्फाई कर रहा है, जो कि हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था इनइक्वालिटी का हम लोग ग्राफ कैसे ड्रॉ करेंगे। तो अगर नहीं आता है आपको तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको क्या करना होगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एक्स वन एक्स टू के जगह पे जीरो पुट करके देखना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे एक्स वन एक्स टू के जगह पे जीरो पुट करेंगे, यहाँ से ये वाला भी जीरो हो जाएगा, ये वाला भी जीरो हो जाएगा, और जीरो हमेशा वन हंड्रेड फोर से छोटा होता है। मतलब यहाँ पे हम कहेंगे कि जीरो क्या है, छोटा है वन हंड्रेड फोर से। तो ये हमारा जो हमारा कंक्लूजन सही आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि इस वाले लाइन का रीजन कहाँ पे होगा, तो इस तरफ होगा। फिर अब हम लोग क्या करेंगे, जो सेकेंड वाला हमें इनइक्वालिटी दिया हुआ था उसमें जीरो जीरो पुट करेंगे, तो यहाँ पे भी जीरो, यहाँ पे भी जीरो, और यह हम, हमारा हमेशा सेवेंटी सिक्स से छोटा आएगा। तो इसका मतलब इसका ये वाला रीजन सेटिस्फाई कर रहेगा। तो हम लोग देख रहे हैं दोनों का कॉमन रीजन कौन सा है, ऐसा रीजन, ऐसा क्षेत्र जो दोनों में है। तो दोनों में क्षेत्र बस यही वाला है, नीचे वाला भी हो सकता था, लेकिन क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही सिर्फ देख रहे हैं। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि ये हमारा क्या हो गया, रीजन आ गया, जिसको मैंने ग्रीन कलर से यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है, यही वाला हमारा रीजन सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम लोग जानते हैं कि जब भी हमको ऐसा क्वेश्चन सोल्व करना रहता है तो सबसे पहले हम लोग जो भी रीजन सेटिस्फाई करता है उसके जो भी कॉर्नर पॉइंट होता है उसको हम लोग देखते हैं। तो इसका कॉर्नर पॉइंट कौन कौन सा है, तो इसका कॉर्नर पॉइंट है सबसे पहला ए, जो कि है हमारा फिफ्टी टू कॉमा जीरो, फिर यहाँ पे है ओ ओरिजिन, जो कि हम जानते हैं कि इसका कोऑर्डिनेट होता है जीरो कॉमा जीरो, फिर हमारा है डी जिसका coordinate zero comma thirty eight, और फिर हमें पी दिया हुआ है जिसका पी का कोऑर्डिनेट हमको पता नहीं है। तो इसका कोऑर्डिनेट कैसे पता करेंगे, तो सबसे पहले जो हमें दो इक्वेशन दिया हुआ था, दो इक्वेशन हमें क्या क्या दिया हुआ था, तो यहाँ पे आप देखेंगे हमें दो इक्वेशन दिया हुआ था, two x one plus x two equal to one hundred four, जो हमारा इस वाले लाइन का इक्वेशन दिया हुआ था। फिर यहाँ पे जो हमें दूसरा इक्वेशन दिया हुआ था वो दिया हुआ था x one plus two x two less than equal to seventy six. यहाँ पे हम देखेंगे x one plus two x two, ये हमारा क्या था, less than equal to seventy six, ये हमें दिया हुआ था दूसरा वाला। तो दोनों को जब सोल्व करेंगे तो दोनों लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट निकल जाएगा और वही पॉइंट हमारा क्या है, पी है, तो हमारा पी पॉइंट यहाँ पे निकल जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे आप देखेंगे कि यही सब चीज़ मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे जब सबसे पहले ओ का कोऑर्डिनेट हमें पता चल गया है, ओरिजिन का जीरो कॉमा जीरो, ए का हमें पता है, डी का पता है, पी का निकालने के लिए दोनों लाइन को सोल्व करेंगे, दोनों लाइन के इक्वेशन को यहाँ से हमें पी का पता चल जाएगा। तो यहाँ पे एक्स वन और एक्स टू का वैल्यू यहाँ पे फोर्टी फोर कॉमा सिक्सटीन आ रहा है, मतलब पी का कोऑर्डिनेट कितना आएगा, फोर्टी फोर कॉमा सिक्सटीन। अब हम लोग लास्ट यानी कि थर्ड स्टेप पे चलेंगे। हमें क्या करना होगा, अब हम लोग कैलकुलेट करेंगे जेड का वैल्यू। देखिए हमें क्या करना था, जनरली जो लास्ट में हमें सबसे लास्ट में क्या करना था, जेड का वैल्यू ही निकालना था। यहाँ पे आप देखेंगे हमें क्या दिया हुआ था, जेड का वैल्यू ही मैक्सिमाइज करना था, दिया हुआ था मैक्सिमम, मतलब इसी के वैल्यू को मैक्सिमम करना था। तो जो भी हमारा कॉर्नर पॉइंट आएगा उसमें हम लोग क्या करेंगे, कॉर्नर पॉइंट का वैल्यू मतलब एक्स वन एक्स टू का जो वैल्यू होगा इस इक्वेशन में पुट करते जाएंगे और हमारा जो जेड का वैल्यू होगा निकलते जाएगा। तो सबसे पहले ओरिजिन ओ का पुट करेंगे, तो यहाँ पे जब six x one plus eleven x two में पुट करेंगे तो यानी कि ये हमारा जीरो के बराबर आएगा। फिर यहाँ पे ए का वैल्यू पुट करेंगे फिफ्टी टू कॉमा जीरो, मतलब जो हमारा एक्स वन के जगह पर फिफ्टी टू पुट करेंगे और यहाँ पे एक्स टू के जगह पर जीरो पुट करेंगे, तो ये हमारा थ्री हंड्रेड ट्वेल्व आएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे पी का यहाँ पे फोर्टी फोर कॉमा सिक्सटीन के जगह पर पुट करेंगे, तो फोर्टी फोर यहाँ पे एक्स वन के जगह पर और यहाँ पे सिक्सटीन फिर एक्स टू के जगह पर पुट करेंगे तो फोर हंड्रेड फोर्टी आएगा। और डी का जो वैल्यू आएगा वो हमारा जीरो कॉमा थर्टी एट है, तो इसको जब पुट करेंगे फोर हंड्रेड एटीन आएगा। तो हम लोग यहाँ से क्या देख रहे हैं, मैक्सिमम जेड कहाँ पे ऑब्टेन हो रहा है, मतलब सबसे बड़ा जेड का वैल्यू हमें कहाँ मिल रहा है, तो वो हमें किस कितना पे मिल रहा है, पी पे, फोर्टी फोर कॉमा सिक्सटीन पे, और जिसका वैल्यू फोर हंड्रेड फोर्टी है। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा, थोड़ा सा आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और बाकी मैं आपको बता दूं कि अगर मैक्सिमम पे हम लोग निकाले हैं, अगर मिनिमम इसी क्वेश्चन में दिया रहता तो हम लोग बस कुछ नहीं करते, लास्ट में यहाँ पे देख लेते कि सबसे मिनिमम मतलब कम कहाँ आ रहा है, तो जेड जीरो जीरो पे आ रहा है, जीरो कॉमा जीरो पे, तो यहीं हमारा मिनिमम लिख देते। मैक्सिमम पूछा हुआ है तो मैक्सिमम लिखे हैं, अगर ऐसा ही मिनिमम पूछ देगा तो मिनिमम हम लोग यहाँ पे लिख देंगे। तो अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching. Video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।